हाय friends, best business nb channel पर आप सभी का स्वागत है। आज के व्हिडीओ में हम आपको 500 अंडों के फुल ऑटोमेटिक इंक्यूबेटर के इंस्टॉलेशन के बारे में जानकारी देने वाले हैं। जी हाँ दोस्तों, ये इंक्यूबेटर आपके यहाँ पे पहुँचने के बाद इसे इंस्टॉल किस तरह से किया जाता है ये पूरी जानकारी आपको व्हिडीओ में दी जाएगी, इसीलिए आप इस व्हिडीओ को पूरा अंत तक ज़रूर देखना। जैसा कि आप व्हिडीओ में देख रहे हो दोस्तों, ये machine के साथ 5 ट्रे आती है, एक हैचर ट्रे आता है, एक पावर सप्लाई आती है दोस्तों, एक पावर कॉर्ड आती है, एक Candaling टॉर्च आती है और मोटर की शार्प आती है दोस्तों एक्स्ट्रा, और कंट्रोलर मैनुअल, एक एक्स्ट्रा फ्यूज़। जी हाँ दोस्तों, उसके साथ इसके अंदर दोस्तों दो ट्रे आती है, एक वाटर बॉल आता है, दो फैन एक्स्ट्रा आती है दोस्तों machine के साथ अलग। इस तरह से ये machine होता है दोस्तों। जी हाँ, इस तरह से ये machine आता है। इसके साथ इसकी कंट्रोलर आती है दोस्तों। तो सबसे पहले बात करते हैं दोस्तों कंट्रोलर से। तो इसका कंट्रोलर एक्स्ट्रा होता है दोस्तों, जी हाँ, बाहर आता है। तो इसे कनेक्ट कैसे करना है, तो आप देख सकते हो machine से ये दो वायर निकले हुए हैं, तो इसको एक दूसरे के साथ कनेक्ट करना है दोस्तों। जी हाँ, आप देख सकते हो ये बड़ा सॉकेट बड़े सॉकेट में फंसेगा, ये मीडियम सॉकेट मीडियम सॉकेट में फंसेगा, ये तीन का ब्रैकेट अलग है और ये सिंगल का ब्रैकेट अलग है। सीधी सीधी भाषा में बताऊँ दोस्तों तो इसमें नौ पॉइंट है, नौ पॉइंट वाला सॉकेट नौ पॉइंट में फंसेगा, तीन पॉइंट वाला सॉकेट तीन पॉइंट में और दो पॉइंट वाला दो पॉइंट में। सिर्फ इसको एक दूसरे के पास लेना है दोस्तों और लगा देना है। जी हाँ, इसको लॉक होती है, दबाने के बाद में वो लॉक अपने आप एक दूसरे के साथ अटैच हो जाती है। अगर आपको इसको खोलने का काम गिरता है तो आप इसका लॉक दबाकर इसको वापस से खोल सकते हो। ये हमने तीनों वायर एक दूसरे के साथ कनेक्ट कर दी है। अब ये एक्स्ट्रा वाली भी वायर हम एक दूसरे के साथ कनेक्ट कर देंगे। ये कंट्रोलर अलग होने का फ़ायदा ये होता है दोस्तों कि अगर मान लो कुछ दिन बाद, दो चार दो साल बाद, चार साल बाद अगर ये कंट्रोलर ख़राब होता है तो ये आप डायरेक्टली नया कंट्रोलर परचेस करके डायरेक्ट अटैच कर सकते हो। रिपेयरिंग में किसी तरह का कोई प्रॉब्लम नहीं। अब इसके साथ इसका एक पावर सप्लाई आया हुआ है दोस्तों डीसी, उसको इसमें लगा देना है। जी हाँ, डीसी को इसमें लगा देना है और इसको भी हम प्लगिंग करेंगे। इसके साथ ही इसकी पावर कॉर्ड आई हुई है दोस्तों, ये पावर कॉर्ड को भी इसके साथ अटैच कर देना है। जी हाँ, ये देखिए पावर कॉर्ड को भी अटैच करना और इसे भी प्लगिंग कर देंगे हम, और इसे भी हम प्लगिंग कर देंगे दोस्तों। अब बात करते हैं, ये इनको तो साइड में रख देना है दोस्तों। अब हम गेट को ओपन करते हैं। सबसे पहले आप देख सकते हो कि ये जो ट्रे है दोस्तों, ये हमने इधर के साइड में बिछाई हुई है और उसको जो पाइप है वाटर बॉल को लगा हुआ वो हमने बाहर ले लिया है। जी हाँ, ये जो पाइप है दोस्तों, इस पाइप को आपको अपने घर के नल को अटैच कर देना है। जी हाँ दोस्तों, जो वाटर टैंक का है ना उसको अटैच कर देना है। वो 24 घंटा उस लेटर से, नल से पानी आना चालू रहेगा। जितना पानी चाहिए उतना पानी इसमें आएगा, बाकी वो अपने आप ऑफ हो जाएगा। इस, इस ट्रे में आपको मैनुअल पानी भरना है। और ये जो फ़ैन है दोस्तों एक्स्ट्रा वाले, जी हाँ, इनका कनेक्शन आपको साइड में कर देना है। जी हाँ, इनका जो कनेक्शन है वो आपको साइड में कर देना है। इजी कनेक्शन है दोस्तों, आप इजीली कर सकते हो। इधर के फ़ैन का भी उस तरह ही कनेक्शन होता है। और ये जैसा कनेक्शन फ़ैन का हुआ है दोस्तों, उसी तरह जो टर्निंग ट्रे है उनका कनेक्शन ही है दोस्तों। जी हाँ, टर्निंग मोटर का कनेक्शन ही है। तो अभी आप अंदर से इंक्यूबेटर को देख सकते हो। अभी हम इसके अंदर ट्रे बिछाएंगे दोस्तों। तो सबसे पहले हम Hatching ट्रे नीचे, नीचे के साइड में डाल देंगे। सबसे नीचे Hatching ट्रे डालेंगे। जी हाँ दोस्तों, ये हो गया दोस्तों Hatching ट्रे। उसके ऊपर हम एक ट्रे डालेंगे दोस्तों। एक ट्रे डालते समय वायर को उठा लेना है, ट्रे को सही तरह से लगा देना है और एक दूसरे के साथ अटैच कर देना है। जी हाँ, इस तरह से दोस्तों पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा पूरे ट्रे आपको लगा देनी है। इस तरह से दोस्तों इसके अंदर ट्रे लगाना है। जी हाँ, जब भी आप गेट को ऑफ करोगे, जी हाँ, यानी गेट को बंद करोगे तो लॉक पूरा प्रॉपर लगाना है। जी हाँ, ये इसका लॉक सिस्टम है दोस्तों, इसको पूरा प्रॉपरली लगाना है और फिर इसे क्लोज कर देना है ताकि ये पूरी तरह से एयर सील हो सके। जी हाँ दोस्तों, ये इंसुलेट बॉडी है दोस्तों, आप बॉडी देख सकते हो। जी हाँ, बॉडी देख सकते हो आप कितना मोटा है। दो ग्लास है दोस्तों अंदर से चूजा वगैरह देखने के लिए। इसके अंदर ही लाइट है दोस्तों, जिसको मैं अभी ऑन करके बता दूं आपको। तो अभी हम क्या करेंगे, अभी हम ये पावर सप्लाई का भी कनेक्शन प्लग में करेंगे और ये मेन कॉट का भी कनेक्शन प्लग में कर दो। अभी मैं इसको ऑन करने वाला हूँ। जी हाँ, तो ये दोनों भी मेरे को ऑन करना है, लेकिन अभी आप देख सकते हो machine के अंदर सिर्फ फैन चल रहे हैं। जी हाँ, ये जो पावर सप्लाई है दोस्तों, ये फैन के लिए, ना कि बैटरी वैटरी पे चलाने के लिए। जी हाँ, machine के अंदर के सभी फैन चल रहे हैं, लेकिन अभी हीटिंग कॉइल वगैरह कुछ भी चालू नहीं हुआ है, तो उसके लिए ये कंट्रोलर ऑन करना पड़ेगा। आप देख सकते हो कंट्रोलर को यहाँ पे बटन है, ये होगी दोस्तों कंट्रोलर ऑन। जी हाँ, ये देखिए आप, अब हो गया machine पूरी तरह से चालू। आपको पावर सप्लाई को भी ऑन करना है और कंट्रोलर को भी ऑन करना है, दोनों को। machine चालू हो चुका है दोस्तों।
आप देख सकते हो कंट्रोलर पे एक यहाँ पे टर्निंग वाला स्विच है। जी हाँ दोस्तों, तो इस स्विच को आपको ऑन रखना है, नीचे रखना है। अठारह दिन तक आपको इस स्विच को ऑन रखना है। अठारह दिन के बाद जैसे ही टर्निंग ऑफ करना होता है उस समय आप अठारह दिन पूरे कंप्लीट होने के बाद इसे बंद कर सकते हो, लेकिन अठारह दिन तक आपको इसको चालू रखना है। अगर ये चालू रहेगा तो ही अंडा रोटेट होगा, अंडा मूव होगा नीचे। और दूसरी बात, अगर आप इसमें मुर्गी का अंडा रख रहे हो तो अठारह दिन आपको इसको ऑन रखना है, बाकी आप जो भी अंडे रखोगे वो हिसाब से इसको ऑन ऑफ कर सकते हो। ये लाइट के लिए स्पेशल दोस्तों, इसको अगर ऑन करोगे तो अंदर आप देख सकते हो ट्यूब लाइट जल चुकी है। अगर इसको मैं ऑफ करूँ तो ये देखिए लाइट ऑफ हो गया है। जी हाँ, ये लाइट के लिए दोस्तों, आप इसको ऑन ऑफ अपने हिसाब से कर सकते हो। अभी मैं आपको machine ऑन करने के बाद में अंदर का नज़ारा बता दूं। जी हाँ, हमने सिर्फ अभी टर्निंग कनेक्शन नहीं किया है दोस्तों, बाकी सब हमारा हो चुका है। अब इसके अंदर अंडे रखना है और वाटर सिस्टम को ऑन कर देना है। जी हाँ दोस्तों, अंडे रखना है, वाटर सिस्टम को ऑन करना है, बाकी आपको इसके अंदर कुछ भी नहीं करना पड़ेगा, सब काम machine खुद करेगा। जी हाँ, टेम्परेचर ह्यूमिडिटी पूरी तरह से ऑटोमेटिक है। टर्निंग हर दो घंटे बाद अपने आप होगा, आपको कुछ नहीं करना है, आपको सिर्फ अंडा रखना है और machine को बंद कर देना है। जैसे ही अठारह दिन पूरा हो जाता है दोस्तों, आपको इस टर्निंग वाले स्विच को ऑफ कर देना है ताकि अंडा घूमना बंद हो जाए। जी हाँ, अब बात करते हैं दोस्तों वेंटिलेशन की। तो आप देख सकते हो यहाँ पे एक वेंटिलेशन के लिए सेटअप दिया हुआ है, तो इसको 25 परसेंट, जी हाँ ये 100 परसेंट हो गया दोस्तों, ये 50 परसेंट हुआ, आपको 25 परसेंट इसे ऑन कर ऑन रखना है। इसको भी आपको 25 परसेंट ऑन रखना है। और पीछे के साइड में तीन है दोस्तों इस तरह से, जी हाँ तीन ब्रैकेट है पीछे के साइड में, तो उसमें के दो ब्रैकेट ऊपर के साइड के वो भी आपको 25-25 परसेंट खुले रखना है। जी हाँ दोस्तों, इस तरह से इस machine को आप ऑपरेट कर सकते हो। आपको ये हमारी Video कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताइएगा। अगर आपको ये machine परचेस करना है तो आप हमें Video में दिए हुए नंबर पर सुबह 11 बजे से लेकर शाम को 6 बजे तक कभी भी कॉल कर सकते हो। हम ऑल इंडिया होम डिलीवरी करवाते हैं, हमारे पास कैश ऑन डिलीवरी भी अवेलेबल है। जी हाँ दोस्तों, अगर आपको machine परचेस करना है तो आप हमें कॉल करके इस machine को ऑल इंडिया डिलीवरी ले सकते हो। आपको ये हमारी Video कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताना। Video पसंद आई हो तो Video को लाइक करके अपने ज़रूरतमंद दोस्तों में शेयर ज़रूर कीजिएगा। आप सभी मित्रों का धन्यवाद।